Namaskar Doston, Bharatiya Janata Party की washing machine में धुलकर एक और नेता भाजपा में शामिल हो गया है। दो महीने पहले तृणमूल कांग्रेस के नेता तापस रॉय के घर पर ED का छापा हुआ था। अब तापस रॉय ने भाजपा ज्वाइन कर ली है। ये देखिए, ये तब की तस्वीर है, ये तब खबर छपी थी जब ED ने इनके घर पे छापा मारा था। और यहाँ देखिए, भाजपा का पट्टा गले में पड़ते ही डेढ़ महीने में कथित चोर कट्टर राष्ट्रवादी हो गया। दोस्तों, पश्चिम बंगाल में संदेश खाली के मुद्दे पर तृणमूल कांग्रेस से इस्तीफा देने के बाद पूर्व नेता तापस राय Bharatiya Janata Party में शामिल हुए तो एक बार फिर से Bharatiya Janata Party और ED के संबंधों पर सवाल खड़े होने लगे, ED की निष्पक्षता पर सवाल खड़े होने लगे। आपको बता दें, तापस रॉय बीजेपी नेता subhendu अधिकारी और प्रदेश अध्यक्ष sukanta mazumder की मौजूदगी में बीजेपी में शामिल हुए। रॉय कांग्रेस से तृणमूल कांग्रेस में गए थे। वो पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी के साथ करीब 25 साल तक काम कर चुके हैं, उनके साथ रह चुके हैं। राय ने यह भी कहा था कि उन्हें पार्टी में उचित स्थान नहीं मिला, इसलिए वो पार्टी छोड़ रहे हैं। उन्हें टीएमसी के काम करने का तरीका भी पसंद नहीं आता, इस पर भी उन्होंने सवाल उठाए थे। दोस्तों, राय ने इस्तीफे के बाद आरोप लगाया था कि जब उनके खिलाफ ED ने कार्रवाई की थी तो पार्टी ने उनका साथ नहीं दिया था, और आज आप देख ही रहे हैं कि किस तरीके से रॉय का साथ देने के लिए Bharatiya Janata Party सामने आ गई है और ED से बचाने के लिए साथ आने के साथ साथ पार्टी में भी शामिल कर लिया है। दोस्तों, रॉय के बीजेपी में शामिल होने पर दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने ट्वीट किया है और आरोप लगाया है कि ED के रेड करवाने के बाद सवाल पूछा जाता है कि Bharatiya Janata Party या फिर जेल। केजरीवाल का ट्वीट भी आप देख लीजिए, ये ट्वीट उन्होंने किया है। इसमें वो लिखते हैं कि ED और मोदी सरकार की ये सच्चाई है, कैसे लोगों को ED से परेशान करवा के बीजेपी में शामिल किया जाता है। ED की रेड करवा कर पूछा जाता है कि कहाँ जाओगे, बीजेपी या फिर जेल। जो बीजेपी जाने से मना कर देते हैं उन्हें जेल भेज दिया जाता है। आज अगर सत्येंद्र जैन, मनीष सिसोदिया और संजय सिंह Bharatiya Janata Party में शामिल हो जाएं तो कल ही उन्हें बेल हो जाएगी। ऐसा नहीं है कि इन तीनों ने कोई गुनाह नहीं किया है, बस उन्होंने बीजेपी में जाने से मना कर दिया है। आज अगर मैं बीजेपी में चला जाऊं तो मुझे भी ED के समन आना बंद हो जाएंगे, पर ऊपर वाले के यहाँ देर है अंधेर नहीं। प्रधानमंत्री जी ऊपर वाले से डरिए, हर समय एक जैसा नहीं रहता है और समय बड़ा बलवान है। तो ये ट्वीट अरविंद केजरीवाल ने किया है। दोस्तों दोस्तों आपको बता दें कि ये जो तापस रॉय हैं ये उन्नीस सौ छियानबे में विद्यासागर विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस के टिकट पर विधायक चुने गए थे। राय ने 2001 का विधानसभा चुनाव बारह बाजार से टीएमसी के टिकट पर जीता भी था। इसके बाद वो 2011 में उत्तर 24 परगना जिले के बारानगर विधानसभा क्षेत्र है, वहां से ये चले गए थे। ये वहां से भी जीते और सफल हुए। वो तब तक इस सीट पर बने रहे दोस्तों जब तक वो टीएमसी के साथ थे और वो टीएमसी के विधायक थे। राय मौजूदा विधानसभा में टीएमसी के उप मुख्यमंत्री सचेतक भी थे और फिर ये कहते हैं कि इनको जो है टीएमसी का साथ नहीं मिला, इसलिए ये भाजपा में जा रहे हैं। हालांकि दोस्तों तापस रॉय के यहाँ आपको बता दूं कि ED ने जनवरी में छापा मारा था और 6 मार्च को भाजपा का इन्होंने दामन थाम लिया है और जितने भी इनके दाग थे, जितने भी इनके ऊपर आरोप लगाए गए थे, वो तमाम आरोप सब धुलकर साफ हो गए हैं। अब ऐसी अटकलें हैं दोस्तों कि Bharatiya Janata Party ने उन्हें उत्तरी कोलकाता का जो है टिकट भी दे दिया है। अब जनता के मन में ये सवाल उठना भी लाजमी है, क्या ED जो है वो स्वतंत्र और निष्पक्ष बचा भी है या फिर नहीं? आपको क्या लगता है? अपनी राय हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताइएगा। ये खबर आप ulta chasma uc पर देख रहे हैं। मेरा नाम है फरीन अंसारी। आप रहें स्वस्थ मस्त, बस यही है दुआ हमारी। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।